शहीद श्राद्ध तर्पण कर्म का जो आज कार्यक्रम का यहाँ आयोजन हुआ था। नमस्कार, मैं अमित और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स। इस समय यहाँ पर एक और नई संगठन का विस्तार किया गया, उसके बारे में जानेंगे दीपक मिश्रा जी से कि किस प्रकार से जो संगठन का विस्तार हुआ, क्या नाम है और क्या किन उद्देश्यों पे कार्य कर।
यह एक खुशी की बात है कि भाई ब्रजेश मिश्र जी जो एक प्रतिबद्ध देशभक्त नागरिक हैं, शहीदों के कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर रुचि लेते हैं और ये चाहते हैं कि आने वाली पीढ़ी को <clears throat> हमारे देश की गौरवशाली गाथाएँ, हमारा इतिहास, हमारा जिन कहानियों पर हम नाच करते हैं वो कहानियाँ नई पीढ़ी को पता चले और शहीदों के जो स्वप्न थे वह नई पीढ़ी के सामने प्रस्तुत रहे और हमारी नई पीढ़ी प्रेरणा ले चंद्रशेखर आज़ाद से,
जी जी। जी
अशफाकुल्ला खान से, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल से और इन जैसे तमाम शहीदों और महापुरुषों से। इसके लिए उन्होंने बिस्मिल अशफाक आज़ाद मोर्चा का गठन किया है, जो इनकी जयंती, इनके शहादत दिवस को तो मनाएगी मनाएगी, इसके अलावा कई ऐसे कार्यक्रम करेगी जिससे लोगों को इन शहीदों के सपनों का पता चलते रहे और नई पीढ़ी को प्रेरणा मिलती रहे। और यह राष्ट्रीय स्तर पर इस संगठन को बनाने का इनका ख्वाब है और मुझे लगता है कि यह एक पवित्र ख्वाब है और हम सबको मिलकर इस ख्वाब को पूरा करना चाहिए। अशफाकुल्ला खान ने लिखा था कि याद कर लेना कभी हमको भी भूले भटके। तो इस संगठन की स्थापना इन्होंने भूले भटके याद करने के लिए नहीं, सप्रयास, सश्रद्धा और सम्मान के साथ अनवरत याद करने के लिए बनाई है। ये इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और <clears throat> आज का यह कार्यक्रम जिसमें शहीदों को अर्घ दिया गया है, मुझे लगता है कि आज इनके संगठन का ये पहला कार्यक्रम और काफ़ी सफल कार्यक्रम रहा। वृक्षारोपण हुआ, अभी गरीबों को भोजन, वस्त्रदान आदि किए जाएंगे। मैं बधाई देता हूँ इस सोच के लिए और आशीर्वाद देता हूँ कि यह सोच मूर्त रूप ले, वैसे ही जैसे आज़ाद अशफाक और बिस्मिल का एक ख्वाब के हिंदुस्तान को आज़ाद कराएंगे, मूर्त रूप लिया।
तो आइए राष्ट्रीय अध्यक्ष संगठन से जो ब्रजेश मिश्रा जी उनसे बात करते हैं और जानते हैं जो बिस्मिल अशफाक आज़ाद मोर्चा का संगठन का निर्माण उन्होंने किया है, क्या नया होने वाला है देश में।
सबसे पहले मैं तमाम महापुरुष जो हमारे देश के लिए बलिदान दिए हैं, उनको मैं नमन करते हुए और हमारे बौद्धिक सभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री दीपक मिश्रा जी के द्वार, द्वारा आज इस नए मोर्चे का जो गठन किया है, उसका बागडोर जो हमको समा दिए हैं, आशीर्वाद देने का वादा किया उन्होंने, उसको हम बाखूबी बहुत अच्छे तरीके से समाज में, देश में कुछ नया करने का एक जज्बा जो हमको है, वो कहीं ना कहीं आपका प्रेरणा हमको बार बार मिलता रहता है। और मैं भी कुछ देश स्तर पे हमारे जो नवयुवक, हमारे जो देश में जिससे बिस्मिल जी, हम बिस्मिल जी की अगर बात करें तो चंद्रशेखर जी और भगत सिंह जी, तमाम सारे महापुरुष, लेकिन मेन संगठन का जो बागडोर था वो बिस्मिल जी के हाथ में था, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल। मैं इसीलिए बिस्मिल अशफाक आज़ाद मोर्चा का जो गठन किया हमने कि बिस्मिल जी इस पूरे जो भी बलिदान, जो भी देश आज आज़ाद है, हम लोग आज़ादी के तौर पे घूम रहे हैं, हम लोग पूरी तरीके से कहीं कोई दिक्कत नहीं है, तो इसमें मेन रोल जो ये तीन हमारे महापुरुष और तमाम सारे महापुरुष हैं, मैं उनको आज नमन करते हुए इस मोर्चे का गठन किया हूँ। मैं चाहता हूँ देश प्रदेश के जितने नौजवान युवक हैं वो हमारे साथ जुड़ें, हमारे मोर्चे में आवें, ताकि समाज में एक अच्छा एटमॉस्फेयर, एक अच्छी जो है उसका फैलाव किया जाए। हमारे इसको विश्व स्तरीय रूप देना है, जिसमें हमारे अध्यक्ष जी का और हमारे पार्टी का मेन सहयोग है। और धन्यवाद। इसी।
ये थे हमारे साथ में राष्ट्रीय अध्यक्ष बिस्मिल अशफाक आज़ाद मोर्चा संगठन के, जिस प्रकार से हमने बात किया और जाना इनका संगठन का जो आज इन्होंने नींव रखी, जो श्राद्ध तर्पण कर्म का जो एक कार्यक्रम का आयोजन हुआ था यहाँ पर राजधानी के रिवर फ्रंट पॉइंट पर, हमने बात किया जाना। सहयोगी शिवम के साथ लखनऊ से मैं अमित, Hungama Times.